हाँ तो मेरे प्यारे दोस्तों फिर से आप सभी का एक नई वीडियो पर स्वागत है दोस्तों आज आपको एक बैंकिट फोर्टल की बारे में बताएंगे बैंकिट फोर्टल काफी अच्छा फोर्टल है इसके अंदर कोई भी ट्रांजक्शन नहीं फस्ता तो चलिए दिखा देते हैं इसको उपन करके किस परकार से वर्क करता है क्या के सर्विस है इसके अंदर और यहाँ पे आप अच्छा खासा कमिशन कमा सकते हैं देखें दोस्तों यहाँ पे AAPS के अंदर 10 रुपे कमिशन मिलता है यदि आप 3000 से उपर विड्रो करते हो तो सबसे उपर आप बैलन्स देखोगे तो बैलन्स मेरा यहाँ पे स्यो करेगा यहाँ पे पिरपेड कार्ड बनता है तो कार्ड दोस्तों आपको बता दे पिरपेड कार्ड पे दोस्तों एक लाग पे 700 रुपे कमिशन मिलता है तो काफी अच्छा कार्ड है तो आपके पास कोई भी सोफ है इंटरनेट की सोफ है या कोई भी साइवर कैफ है तो इस card को use करिए ताकि आप 700 रुपे earning करवाएं recharge के अंदर 2-3% तक commission मिलता है और आप नीचे देखोगे my dashboard dashboard के अंदर देखो दोस्तो क्या क्या service है यहाँ पे सबसा अच्छा option है जो की add money का है तो add money क्या क्या है यहाँ पे चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ add money के अंदर दोस्तो आप debit card से, credit card से, ATM से या internet banking या UPI से या ATM से पैसा लोड कर सकते हूँ तो यह अच्छा point है तो आप इससे पैसा लोड कर सकते हो तो चलिए मैं AAPS का KYC कैसे करते हैं तो यहाँ पे AAPS के option को मैं यहाँ पे open कर लेता हूँ तो चलिए फटा-फट से open करने के बाद में यहाँ पे आपको दिखाई दे जाएगा यहाँ पे सबसे उपर आपको mobile number दिखाई देगा और वो उपर आप देखोगे EKYC for Yes Bank ठीक है BC registration तो टोटल यहाँ पे लिखा हुआ है complete यहाँ पे दिखाई दे रहा है उसके बाद में देखिए यहाँ पे आधार कार्ड का number यहाँ पे टाइप करना है और आपको नीचे दिखा दे email ID आपकी पहले से register है ठीक है और यदि नहीं है तो आप टाइप कर लिजे pen card number यहाँ पे लिखा मिलेगा और biometric आपको connect करना है biometric आपके पास morph हो है या मंत्रा है या start है कोई भी लगा सकते हो तो चलिए मैं फटाफट सी डिटेल लगा के और biometric connect कर लेता हूँ और यहाँ पे सबसे निचे biometric आपको दिखा देता हूँ more भो है मंत्रा है start है यह biometric लगा के आप fingerprint KYC कर सकते हो तो चलिए मैं यहाँ पे सबसे निचे capture fingerprint करता हूँ यहाँ पे biometric के अंदर light on हो जाएगे और उसके बाद में fingerprint रख देना है biometric successful capture please press submit button और यहाँ पे सब देख सकते हो निचे submit का option दिखाई दे रहा है और यहाँ पे capture हो चुका है ठीक है तो चलिए मैं निचे submit कर देता हूँ और submit करने के कितने देर बाद यह start होगा अभी यहाँ पे show हो जाएगा तो चलिए अभी देख लेते हैं तो चलिए थोड़ा सा इंतजार ओर कर लेते हैं अभी please wait के लिए ही बोल रहा है देखिए दोस्तों यहाँ पे BC registration request receive successful please wait 24 hours for activation यानि कि AAPS दोस्तों 24 गंटे के अंदर start हो जाएगा बैंक की तरफ से तो यहाँ पे activation successful हो चुका है तो चलिए मैं इसको okay कर देता हूँ और wait करते हैं 24 गंटे बाद यह AAPS start हो जाएगा और AAPS के अंदर दोस्तों 10 रुपे तक commission कमा सकते हैं तो दोस्तों इस परकार से EKYC कर सकते हैं यदि आपने bank kit का portal लिया है और यदि नहीं लिया है तो नमबर मिल जाएगा आपको description में आप हमसे संपरक कर सकते हैं तो दोस्तों जो लेने के लिए एक चुक हैं तो वो केवल what's up कर सकते हैं और what's up पे document send कर सकते हैं आपकी ID बन जाएगी वीडियो अच्छा लगे तो like कर देजे चैनल पहले वाय सस्क्राइब कर लिजे जै हिंद जै बारत पंदिमात्रम